E-Health क्या है? क्या आपने कभी अपनी या अपने परिवार की सेहत के प्रबंधन में मदद चाही है? जैसे की प्रयोगशाला के नतीजे जल्दी मिले या किसी बिमारी या दवा के बारे में और जानकारी हासल हो या शायद आप व्यायाम शुरू करना चाहते हो लेकिन ये तै नहीं कर पा रहे कि शुरुआत कहां से करें या फिटनिस के लक्षियों को कैसे तै और हासिल करें हम सभी के पास हमारी सेहत को लेकर सवाल हैं और कभी कबार उन सवालों के जवाब के लिए हमें मदद की जरूरत होती है हमारी जरूरत को पूरा करने में तक्नीकी मदद कर सकती है शायद आप पहले से ही ओनलाइन जानकारी हासल करने या अपने दोस्तों और परिजनों के साथ संपर्क करने में तकनीकी का इस्तमाल कर रहे हो। हो सकता है कि आप अपने बैंक के लेंदेन या किसी यात्रा की योजना बनाने में इसका इस्तमाल करते हो। यही उपकरण आपकी सेहत का बहतर प्रबंदन करने में आपकी मदद कर सकते हैं. इसे e-health कहते हैं. ऐसे विबिन तरीके हैं जिनसे तक्नीकी आप और आपके परिवार की सेहत में मदद कर सकती हैं. उदाहरन के लिए आप टीवी या रेडियो जैसे परंपरागत स्त्रोतों से सेहत की जानकारी और शिक्षा हासिल कर सकते हैं. या सेहत के किसी विशाय के बारे में जानकारी देखने या किसी बिमारी के बारे में और जाननी के लिए आप इंटरनेट का इस्तिमाल कर सकते हैं. आप प्रयोग शाला के नतीजों को आनलाइन भी देख सकते हैं किसी आप से अपने फिटनिस कारे कलपों का हिसाब रख सकते हैं स्वास्तिसेवा प्रदाता से आनलाइन जुड़ सकते हैं सोशल मीडिया का इस्तिमाल कर रोगी साहता समोहों में शामिल हो सकते हैं या अपनी सेहत के रिकॉर्ड तक पहुँच कर सकते हैं। ये सभी e-health हैं। e-health, ट्वरित, अधिक सुरक्षित और बहतर देखभाल, सुनिश्चित करने में रोगियों और स्वास्ते सेवा प्रदाताओं को मिलकर काम करने में मदद कर रहा है। और इनमे से अनेक e-health उपकरन आपके और आपके परिवार के लिए ब्रिटिश कोलंबिया में उपलब्ध हैं। सुरक्षित तरीके से और आपकी स्वास्ते सेवा प्रदाता के साथ भागीदारी के लिए e-health को कैसे इस्तमाल करें। इस संबंद में संसाधनों और विचारों के लिए हमारी वेबसाइट पर आएं।